गूड मॉर्णिंग एविर्वान वेलकॉम ब्याक मैं सुभाम स्वागत कर रहा हूं अप लोगों को मेरा और एक नया ब्लोग में यह से टाइटल और ठंबल देखके तो आपको आइडिया लग गया हुगा कि यह जो वीडियो है कौन सी टपिक में होने वाला है हाँ जी प्रेन है वह बारा तारीक को है भुद्ने सर्टू अनंग बेहर तक फिर वहां से मैं कहां जाओगा तो मैं आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में बटा दोगा खिर कोई नहीं जो भी होगा आप लोगों के लिए जा रहा हूं वीडियो बनाने के लिए सब कुछ आप लोग दो चीजा का मैं आर्ड किया था सब डेलीवरी हो चुका है पहले से लेकिन अभी उसका डेलीवरी में का कॉल आ गया था उसका बगों करना है काम करते रिसिप करते है वह सब हाद एंपे के लेके आते की वीडियो को कंडिनियू करते हाँ जी अभी सब चीज आ चुका है उपर अभी जो मैंने आपको बोला कि एक डो चीज जो रहे गया था अभी डेलिवरी बॉय का कॉल आ गया था वही चीजटा वाइल क्रप की तरफ से ब्याक्था जिसको मैं आपने साथ लेके जाना बला हूं और बाकी एरो ट्रेकिंग पैंट है उसके अंदर है ठीक है भाई फैनली अभी बॉक्त आ गया यह सब चीज को पैकिंग करने की अंदर से बहुत ही खूशू में लिकिन एक चीज रहे गया भाई अभी इस सब चीज को थोड़ा बहुत आईरन करना पड़ेगा क्योंकि हाल इसाँ और बाई बाई यह वया इस स्थाराण में लिकाट बॉक्त आप़ेगा मैं में लिकाट आईड़ेगा क्योंकि स्थाराण पिर्या भाई बॉक्त पुलिव इस सब टोड़ा बहा इस अटेस्ट नट यष व्ज वैस व्जाब मपूंग वैस प्लिश ये लिख वक्त अनुट यि व्जीन के लिएो लिञे य। अटेस्ट नट आवनेटे लिए यूने वाल में आवने दाव यू एमें एंट से वे झाव यूना व्नेख वांट्स इसको तो मैं लेकर नहीं जा पाओगा क्योंकि और कुछ भी मतलब कुछ भी एक छोटा सा चीज लेने के लिए भी और स्पेस नहीं है मेरे पास पता नहीं मेरा मेरा जो ब्रॉ स्कूल गेट फेश्वा से ओसब को साथ कोई से लेना पड़ेगा ओ तो मैं पैन के ही जाओगा घर से ठीक है बस अभी है इसे अभी है देख लो अच्छे से हाँ ज मैं जा जा रहा हूँ ना वहां पर काफी जादा ठंड है और मेरों को ना ट्रेक करना पड़ेगा उधर ओ ट्रेक साथ 15 या 20 किलोमेटर का कुछ है ट्रेक जैसे मैं आप लोगों को और एक बात बोलना भूल गया था यह जो भीडियो आज का जो मैं भीडियो कर रहा हूं कह भूल यह मेरा घर है हां जी से उना आपने मेरगार एक्चल्य भूबनेसर में जो रहे रहा हूं ना पर रूम है वहां में रेंट में रहा हूं ठीक है आपने दोस्त लोगों के साथ कि अधर मारा पढ़ाई चल दहीं अभी तो मैरा पढ़ाई कतम हो चुका है नेक्स्ट क् अब लोगों ने और भी एक चीज नोटिस किया है कि मैंने कोठक का पुजा का ब्लॉग दिया लेकिन भूबनेसर का ब्लॉग नहीं दिया जब कि मैं भूबनेसर में रह रहा हूं अक्चल भाई सजबू लूटो मैं भूबनेसर का ब्लॉग शूटिंग करने चला गया था शूटिंग भी हुआ था ठीक है लेकिन उस्टें दिक्कत क्या हुआ ना मेरा बाइक को चलने बहले कोई आच्छे से मिलाने और जो चलने मलब जो ड्राइब कर रही थी ना वह फेवर आ गया तो मैंने पुरा रूम पर आ गया और मैं जो ब्लॉग सूट किया था ना वह सच बोलू तो भाई लेटराली मेरे को नहीं लग रही थी कि वह आच्छा है आप लोग एंजे कर पाऊगे तो जब मैं एंजे नहीं कर पा रहा हूं वह वीडियो को तो आप बहुत करके दे देता मैंने ठीक है जब मेरे को फेवर आ गया ना तो मैंने रिक्स बिल्कुल भी नहीं लिए क्योंकि अभी ब्याक्टू ब्याग मेरे को ट्रावल करनी है अगर भाई कुछ भी ओल्टा सीधा हो गया ना तो सब कुछ प्लान बेकार हो जाएगा मेरा ठीक ह फ्लोग में लेके आओगा अब लोगों के सामने बस हाँ जी अभी मैं आज चुका हूँ हैर कट करने के लिए यसा कुछ है ही नहीं फिर भी थोड़ा थोड़ा से इसोब को फेड़र करना है मेरे को बस इसलिए आया हूँ फिर उसके बाद मेरा होम्टाउन में चल रहा है लक्स्मि माय का पूजा बहू सब डिक ने के लिए में निकाल चुक होगो ही मेरा दोस लोगों के साथ है काम करते अभी रगार क्ट करते फिर उसके बाद आपके साथ मल ताउन में हाँ आजी हले करने का बाद अभी हम निकाल चुके हैं पुजा गुमने के लिए और यह देख लो मेरा होम टाउन में लख्मी पुजा कैसे हो रहा है भाई पुरा दुर्गा पुजा जैसा ही हो रहा है लख्मी पुजा में लिए ड्राइब हो राइब हो थे बाद में यह मां के उपर जितने शारे जो ड्राइशन है मैं वह बढ़ा है माय के उपर एने की इस अब कर देकर से ने शाप सिल्वर कि यह ठीक यह पुरा चांदी मेढ बोलते है उसका हमारा वहां काफी बढ़े आये देख लो झाल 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 झाल